कहां तक रहा है आप लोग यह बताओ आवाज सही है सबीस्टे बोलो यहां आवाज सही है सही दिख रहा है यहां तक दिखेगा ना यहां तक तो मैं यहीं तक लिखूंगा भी बहुत ज्यादा इधर नहीं लिखूंगा तो बच्चा आज आपका है लाइव 15 यह नए बैच का पंद्रमा लाइव कलास है आज 15 नंबर सबको समझ में आ रहा ना मेरी बातें तो आज आप पढ़ोगे 2.3 क्योंकि 2.2 आपका खतम हो चुका था तो आज हम लोग 2.3 में आगे बढ़ेंगे बच्चा पार्टी मतलब 2.3 में डीपी उदल सिंग नाप्या तामई अभिसेख विद्या संकर रोशन प्रभाकर जी गुड इबनिंग बच्चा गुड इबनिंग बाब गुड इबनिंग सबको गुड इबनिंग चलो तो हम लोग पढ़ रहे हैं बहुपद यानि पॉलिनोमियल पढ़ रहे हैं तो उसमे 2.3 2.4 जो भी है तो हम लोग पहुंच चुके हैं exercise 2.3 यह सभी बॉर्ड के बच्चों के लिए हैं चाहे वो यूपी बॉर्ड है चाहे सीडियसी कोई भी बॉर्ड का है तो परतेक बच्चा के लिए यह है अब एक बात मुझे बताओ सभी के पास किताब है ना भाईया आँ बाबु किताब लिए हो ना भी न किताब के काम नहीं बनेगा यह बात अपने दिमाग में रख लो एक बार मैं फिर से बोलूँगा लाश्ट बार सभी बच्चे कलास को सेयर कर दो उसके बाद तब हम अधिन थ्री हम लोगों को पढ़ना है लेकिन उसके पहले हमें आज पढ़ना है रिमाइंडर थेवरम क्या पढ़ना है सेसफल परमिये कि सभी के पास किताब है नसी आर्ट वाली ठीक है कि एंसी आर्टी बुक है ना बच्चा आज हम लोग पढ़ेंगे सेसफल परमिये क्या पढ़ेंगे सेसफल परमिये जिसे बोलते हैं रिमाइंडर थेवरम रिमाइंडर थेवरम ठीक है तो रिमाइंडर थेवरम आज हम लोग पढ़ेंगे बेटा भैरो पढ़ लो तो अच्छा है नहीं तुम्हारी गेमिंग आडी ना तुम्हारे गर चली जाएगी और तुम्हें निकल लोगे तो पढ़ लो कमेंट ठाल दूना करो अभी 45 सिकेंड का मैं होल्ड किया हूं अभी मैं तीन मिनट का कर दूंगा फिर तीन मिनट के पहल है है क्यों कि अच्छा क्या करना जाएक करो तुरण जल्दी से फटा फट तुरण हम लोग पढहूंग क्वा सचफाल पर्मिए क्योंकि जो अगे का एकसर साइज है जो भी question है, वो सेसफल परमिय के उपर ही सब है, अगर आपको सेसफल परमिय नहीं आ रही है, तो फिर आपके लिए ये दिक्कत होगी, क्योंकि फिर आपको वो exercise बिटा समझ में नहीं आने वाली है, तो इसलिए मुझे आपको सेसफल परमिय सिखाना है, और ये जरूबी है, दो मिनिट हम बेट कर रहे हैं, आप लोग जल्दी से class को share करके और लाइक करो पुरन, 100 प्लस लाइक पहुचाओ पहले 200 लाइक, भाईये class चलेगी, एक गंटे में पढ़ाऊंगा, दिमाग पकाऊंगा, नोचूंगा अपने आपको, आप लोगों की कोई जिम्मेदारी न दुनिया में, कोरोना के यूग में लोगों के सारे धंदे गड़बड़ हो चुके हैं ना, देखता हूँ मैं दो मिनिट चलो, कौन कौन कर रहा है, चलो, मैं इसलिए रुका हूँ कि आप लोग class को share कर दो, जल्दी से सभी share कर दो, एक एक बच्चा जब तक share नहीं करेगा और लाइक नहीं करेगा, तब तक मैं शुरू नहीं करूँगा, और बहुत important topic है, आज का जो topic है, most important है बेटा, अगर इसको तुम छोड़ कि गए न, तो आज समझ लो भी 9 में दिक्कत बड़ी बारी है, जल्दी से सभी share कर दो, एक एक बच्चा जब तक share कर दो, एक बच् करता हूं, ठीक है, क्योंकि ये कुछ अलग तरह के भी प्रांडी आ जाते हैं, जो 24 गंटा फोन करते हैं, इनको चाहिए कि हर समय बात हुआ, हो गया, सभी कर दीए, कोई नहीं बचाब, सभी कर दीए भाई, अभी तो डेड़ सो पलस भी नहीं पहुंचे, यार मतलब कैसे क्या चाहते हो तुम लोग, पढ़ना चाहते हो न, पढ़ना चाहते हो न बच्चा, टू पॉइंट टू में कुष्टन चार, अच्छा टू ने बाद याद दिलाये, कौन है यह, यह महानात्मा कौन थी भाई, जो याद दिलाया, मनोज यादो, ठीक है, मनोज जी, मैं उसको ही पहले बता देता हूं, चलो सेस्पल पर मिये बाद में बताऊंगा, पहले टू पॉइंट टू का कुष्टन नंबर चार कर लो, ठीक है देखता हूं आदा मिनट और, जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें हैं, और बिना सब्सक्राइब करें, आप कमेंट नहीं कर पाओगे, इसलिए आप तुरंट सब्सक्राइब करो, फटा-फट, देर नहीं करो, कि हो गए 200 पहुंचाना है 200 पहुंचाना है वह जाएंगे बस सिंपल सा है देखो तुम्हें कुछ टेंसर नहीं लेना कि 200 कई से आएंगे कहां से आएंगे सभी जितने भी बच्चे हैं अपने वर्टसप के गुरूप में सेर कर दो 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 चार जो भी हो आपके जो में पाइल में रॉटसब में चाचा चाची अंटी अंकल भाइय भावी देडी सबको भेज दो बस कोई जिल देखे का कई ब डबाश और किसी शुरू करतें हैं नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिबार PBR स्टडी में तो बच्चों आज आप पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ की एंसी आर्टी मैथ्मेटिक्स और इसके पहले हम लोगोंने 2.2 लगभग कंपलिट कर लिया है उसमें भैरों राम गेमिंग, रूपेश, प्रियंका, अमित, संजना तिवारी, चेतन यादो, प्रिया पंडे, दर्सन और रोहिच चोहन, अभजीर, आयूस, प्रियंका दूबेदी, हिमान्सु बर्मा, प्रियंका दूबे, प्रितम विश्वास, और प्रतिमा अभिसकर्मा, धो अनसिका, संजय सिंग या सराज, बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं, माफी चाहते हैं, सब का नाम नहीं ले सकते हैं, चलिए हम अपने टॉपिक पर आगे बढ़ते हैं, तो बच्चों सेसफफल पर्मी हम लोग पढ़ेंगे लेकिन उसके पहले एकसरसाइज 2.2 का, यह कुश्चन नंबर 4 छूट जा रहा था, तो मैं इसको बता दूँगा, तब उपर वाला में करूंगा, हेडिंग लिखा हूँ, तो मैं उसको मिटाओंगा नहीं, ठीक है, जो हेडिंग लिखा है ना वेटा, वो मिटाया नहीं जाएगा, तो चलो ठीक है, ओके, बेर कहो, कह रहा है कि निमनलिखित इस्थितियों में से परतेक इस्थिती में बहुपद का सून्यक ग्याद कीजिए, क्या करना बच्चा, सून्यक, कल मैं बताया नहीं था इसको क्या, बताया था ना, नहीं बताया था सायद कुछ बच्चे बोल रहें, चलो देखो ठीक है, त तो question no.4 है बहीया बाबू यह तो इसका क्या करना में सूनेक ग्याद करना है क्या निकालना है सूननेक को इंग्लीस में बोलते हैji जीरो आफ पॉलिनॉमियल हां मतलब इस पॉलिनॉमियल के जीरो फाइंड करने हमें जो CBSC वाले हैं उनके में लिखा होगा find the zero of following polynomials ऐसे कुछ लिखा होगा इंगलीस में मिलता जुलता तो पहला जो दिया है भाईया वह polynomial कौन सी बला है देखो का दिया पहला P of x equal x plus 5 तो इसके क्या करने हमें zero find करने है मतलब सून्यक निकालने है तो बच्चा सून्यक निकालने के लिए हम क्या करेंगे P of x जो दिया है उसे zero के बराबर करेंगे ठीक है zero के बराबर करके इसके क्या निकाल लेंगे सून्यक निकाल लेंगे तो यहां के बाद हम इधर करेंगे, चुकि नीचे जागा कम है, तो इसको 0 के बराबर करने का मतलब है, यसको 0 के बराबर होगा, तो यहाँ से लाफ निकालोगे बाबू, माइनस का पांच होगा, आर यह माम시면 5 क्या है? इसका सुन्यक है, क्या है? इसका सुन्यक है लिख लो इसक्रीन साट ले लो रूपेश बेटा देखो मोबाइल नूमबर यहां जो कमेंट कर रहे हो ना बहुत लाते-लात मार खाओगे समझ लो कुछ समझ रहे हो कि नहीं पढ़ने आयो ना यहां कोई नटंकी थोड़ी हो रही है पढ़ लो यह तो भाग जाओ तुरंट भाग जाओ मैं सीधा सीधा बोल रहा हूं बुरा लगे तो लगे लेकिन सिर्फ पढ़ने वाले बच्चे रहे हैं कि जिनको पढ़ना है दिल से मतल कर देता हूं कि इसके पीछे वाला जो कुष्चन आप देख रहे थे उसमें इनका जीरो दिया गया था आपको सिद्ध करना था कि इन्हें सत्यापित कीजिए यह दिये गए पॉलिनोमियल के यानि बहुपत के जीरो है यानि सुनने खाया नहीं है तो हम लोग क्या करते थ जो मान दिया होता था उसको इसमें रखते थे अगर सुनने आ जाता था तो लिखते थे कि यक्स की जो बैलू दी गई है उसको एक्वेस्ट करने पर पॉलिनोमियल में पुट करने पर जीरो आ रहा है आता ही इसका सुन्यक है करते थे ना तो बच्चा हो इसको एक बार चल निकाला है वह माइनस पांच निकाला है क्या निकाला है माइनस पांच निकाला है तो यहां पर समझो माइनस पांच निकाला है तो अगर हम यहां पर माइनस पांच रखे कहां पर पी आफ यक्स की जगह पर नहीं केवल एक्स की जगह पर अगर हम यक्स की जगह पर माइनस 5 रखें तो ये जीरो औरना çaren अच्छा यह है सब माइनरस 5 पलस 5 प्लस इकल क्या हा जाएक मायदा सुना हो रहा है न अगर यह जो सुना हो रहा है इसका मतलब ए संजे सिंग कला से गुरू जी काया रहे है हुआ नाम के लिए प्रुषान हो क्या है कि समझ गे तो इसного ले लो नोट कर लो इसका कोई मतलब नहीं था इसको मैं आपको केवल संतुष्टी के लिए करवाया कि आप समझ जाओ इसका मतलब क्या है जो बच्चे पीछे का कोईस्टन नहीं देखें है चैनल पर वो कलास है कल वाली वो देख ले बेटा दूबे जी नाम लेके जो कर रहे हो किसी का यहां पर अलाओ नहीं है किसी का नाम कोई लेके कमेंट नहीं करेंगे अब पूरी तरह से कड़ाई के साथ हैं पड़ाई होगी पड़ाई के साथ तुम लोग की कुटाई भी जरूरी है लेकिन यहां कुटाई का तातर पर है कि तुम बलाक कर दिये जाओ कर दो आपको पता है खिलाइन इंध में हर बच्चा पड़ रहा है कोई बच्चा बड़ा हो कर के अधिकारी बनेगा जीले का डीम बनेगा और कोई बच्चा उसी जीले में सफाइकर्मी बनेगा नाला में यहां तक कचड़ा में गुषगुस के नाली साफ करेगा समझ नाइंथ में पढ़ रहे हो, तुमारा भविष से आगे बचा है, तुम ही में से, एक कलास में सो बच्चे होते हैं, पचास बच्चे हैं, कोई तो अधिकारी बन जाएगा, जिले का मालिक बनेगा, जो आदेश करेगा उस जिले में लागू होगा, और कोई उसी जिले में सनक पजाड़ लगाएगा, क्यों सफाई कर्मी बनेगा ना कोई, तो कौन बनेगा, जो पढ़ रहा है, इमानदारी से कुछ कर रहा है, आगे बढ़ेगा, वो अधिकारी बनेगा, और का ये जो नंबर दे रहा प्लाने का नाम लेके कमेंड कर रहा है, वो क्या करेगा, वो उस जैसे काम करों वैसे तो मिलेगा ना, जो बहुँआ वही तो काटोंगे, चलो, इसका सिकेंड पार्ट देख लो, नाइन्थ में हो अभी तुम्हारा भवी से सब तुम्हारे आगे है, चाहे बना लो चाहे बिगाड लो, इसका सिकेंड पार्ट क्या है, पी आफ एक्स इक् निकालना है, सुनने का मतलब होता बच्चा जीरो, आइन्थ जीरो आफ इस पॉलिनॉमियम, तो जीरो निकालने के लिए क्या करते हैं, क्या करते हैं, क्या करते हैं, बताओ, इसको जीरो के बराबर करते हैं, पी आफ एक्स को जीरो के बराबर करते हैं, पी आफ एक्स बरा तो बिटा यह एक्स माइनस पांच बरावर क्या करोगे जीरो तो एक्स कमान क्या एगा पांच आएगा देखो मैं दो लाइन में इस लिए कर रहा हूं क्योंकि मेरे पास जगा नहीं है नहीं तो तुम सोच वाइसे करना इसे नहीं करना इसको नीचे एक तरफ करते जाना है मैं एकमिनट रुको मैं इतनी कांई फालतू का लिखा हूं मैं इ theatre साइड मे इसको कर देता हूं मैं सोच रहा था इसको फिर से लिखना पडbau इसलिए नहीं मिटाने वाला था लेकिन मिटा देता हूं चलो यह अगले exercise में इसको करवाना था चलो ठीक है staff एप समझ लगेगा ठीक है नितीस बेटा पढ़ लो सिर्फ पढ़ लो बस चलो देखो कुष्टन यहाँ पर मैं इसी का पार्ट दूसरा फिर से करवा रहा हूं हमें क्या निकालना इसमें सुन्यक निकालना यह बात तुम याद रखना सुन्यक निकालना मतलब जीरो फाइंड जीरो आफ गिवें पॉलिनॉमियल तो सिकेंड है अभी एक्स इकृट एक्स माइनस फाइब यह यह दिया है अब यहाँ पर जगा है तो यहां पर बने का काम तो पर एक्स इकृट जीरो के बराबर करेंगे निका यह चाम पांच यह कि ऐसे लगाना था एक ही जगा पर नीचे थोड़ा सा कम जगा थी इसलिए मैं उसको दो बार में अर्जेश्ट कर रहा था बगल बगल कि समझ गए यह पांच क्या है इस बहुपद का क्या है सुन्यक है वच्छे तो यह फरकार से बहुपद नहीं है है दूइपद है ना दूइपद बोल सकते हो बनोमियल न सब्सक्राइब निकूल तुम नाम लेके कमेंट कर रहो न सब्सक्राइब पढ़ो बता रहा हूं बार बार आई रहु ले दो सुभेरे साथ बजे कलास चलती नहीं देख पाए हो तो चैनल पे है जाके बाद में देख लेना का है छट-पटा रहे हो नहीं देख पाई हो तो यहां के बाद में देख लेना अभी आज के लिए हैं लेकिन रोज रोज छोड़ो के नहीं मिलेगी इसलिए रोज मत छोड़ो क्लास आठ बज़े चली थी ना आज ठीक है आगे चलो देखो यह दो पार्ट हो गया तीसरा पार्ट है इसमें का भाई पी आफ एक्स इक्वल टू एक्स प्लस पाच इसका तुम लोग अंसर मुझे बताओ गए चलो इसका सभी बच्चा बताएगा कितना आएगा भाई इसका सुन्यक बताओ देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है सटारडे को कल टेस्ट होगा और कल 200 रूपए का सर्प्राइज होगा जो बच्चा तीन कुष्टन अधितम कर लेका दस में से उसे 200 का सर्प्राइज मि कि समझ रहे हो ना कापी चेक होने वाला प्लान भी बना रहे हैं लेकिन उसमें कंडीशन होगी कि तुम्हें अपने आंसर एक निश्चित टाइम दे दिया जाएगा कोईशन लिखने के बाद उतने जल्दी हमारे पास आ जाने चाहिए यह नहीं कि चीटिंग उटिंग करो लुश्च नहीं एस नहीं होने वाला ठीक है कितना आएगा यसराज सिंग्स बता रहे है है बाई मनोज कुमार माइनस फांच बटा दो बता रहें ृब माइनस फांच बता रहे है और लीडर गेमिंग डॉन ओ तुम लोग का लाग अलाग उत्तर आरा सबका एक कै उत्तर आदी आईगा सब्का यूह है कर दो किते किते हम्हों के लिए सब्सक्रामि प्रॉछ। करने चंप निकाला के लिए यूलंगल में दो करूंडर क कրते हैं पर जोका हुआ है। का पालिनोमियार नहीं है। तो इसको हम क्या करते है यह ज्रो बराबर करते हैं। यहीं तो करते हैं न तो इस कमान क्या है यह लाकि इदर पटक दो ना इसमें 2x plus 5 equal 0 यहां से 0 कम यक्स कमान निकाल लो यह चच्चा इधर जाएंगे तो माइनस में हो जाएंगे और यह दद्दा इनके इनके नीचे अगल लटक जाएंगे पस होईगा माइनस 5 बटा 2 is correct माइनस 5 पांट 2 is correct answer मुझे ज्यादा इधर नहीं लिखना चाहिए मुझे ज्यान हो रहा है मुझे उतर ज्यादा लिखना चाहिए जिससे मैं यहां कम से कम ऐसे खड़ा तो हो सकूं लग कुछ समझ में आ रहा है रादे से आम मातो बिटा जो भी नए बच्चे अभी जुड़े हैं बाबु कलास को लाइक कर दो जिससे कि आपको अगली कलास भी मिल सके और आप बिल्कुल फ्री पढ़ सको घर बैठे ठीक है एक बात बता दें आप सभी बच्चे टेली गर चैनल अगर जोईन किये रहोगे तो डेली उस पर लिंक बेजी जाती है जब कलास सुरू होती है वाटसप की सुविधा नहीं बच्चों माफी चाहते हैं हमारे पास तीन लाक बच्चे हैं वाटसप में 256 लोग जुड़ते हैं तो हम कितना गुरूप बनाएं वाटसप व यह जो क्यु छिव स्क्रिंसाइट जै करो मोगाल है क्प्योडर कुछ भी स्क्रिंसाइट होता है अलपटाप में कैसे नुद्धां होता जानते हो वो बिंड बतं दबाओ बिंडो के बास पीसी टी आरे यही बट बतारहूं वह मता घृशंद धूम्हा ड़कि हैं है तो मा कर लिया करो कि हो गया सब का कलपना यादो गेमिंग कि ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड चलिए प्रीति विसकर्मा पर्दीप चंद्रकांथ पाठक चेतन ठीक है बेटा वकूर आलम निकल लो यहां से तुम्हारे लाइक नहीं पढ़ाई उड़ाई तुम्हारे बस का न बनो जिससे तुम्हारा नंबर लोग मांगें डूने आप देखते हो मोधी का नंबर कोई पाजाए बताओ पर्दानमंत्री का नंबर पा सकते हो तुम कहीं देते हैं पर्दानमंत्री नंब लो मेरा नंबर है नहीं देते हैं क्योंकि इतने बीजी इंसाने तुम मेरा देख रहो हमारे मित्र लोग सब में बात करते हैं लेकिन तुम किसी को मेरा नंबर मालूम है नहीं मालूम नहीं बताते हैं क्यों क्योंकि हम इतनी लोगों को जोड़े हैं हम अपना नंबर दे दें हम परिसान हो जाएं और यह देखो इतना नंबर दे रहा इसका कोई नंबर ले नहीं रहे तो यही अंतर होता है समझे रहो ना यह नंबर देने के लिए परसाने कोई ले नहीं रहा नंबर कुछ करो कुछ बनो जिससे लोग तुमारा नमबर मांगें तुम खुदे दिये पड़े हो चलो अगला इसलिए मैं समझाता हूँ रोज समझाता हूँ रोज बताता हूँ पढ़ लो पी आफ एक्स इक्वल थ्री एक्स माइनस टू इसको क्या करना है इसमें आप लोग बताओ देखे सबसे पहले कौन बताता है जल्दी बताओ इसका पॉलिनोमियल का जीरो के आएगा जैसे मैंने बताया था वैसे ट्राइ करो कितना है अब मैं नहीं बताओंगा अगले एक्सरसाइज पर चलते हैं तुम लोग कर लेना सब अब सब कर लेना मैं नहीं बताओंगा ठीक है अब 2.3 स्टार्ट कर रहा हूं अब इनों दूबे उसको फोन करके गाली दें क्या हाँ बिल्कुल दो तुम लोग मैं बोल रहा हूं दो ठीक है सब लोग जो नंबर देना उसको फोन करके खुब घरियाओ जी वर के गरियाओ बिल्कुल पूरा खुली चूट हमारी तरफ से कमेंट में नंबर क्यों दे र दूँगा जिसका नंबर आएगा उपर कमेंट में वह खटेगा ही नहीं ठीक है चलो आपकी आने दो अहाँ नंबर दो सबी लोग दो चलो दो जो नंबर देना सब का नंबर ले लो खुब गरिया उसको जी बरके दुबारा ना करें वह पढ़ने लिखने आए और नहीं है देखो यहां पे समझो मैं इसको क्या करना है इसमें जीरो फाइंड करना है तो हम लोग पहले इसको क करेंगे पी आफ एकस को बराबर करते हैं और इसका वेलू जो है दिया है थी एकस माइनस दो दिया है इसको जीरो के बराबर करोगे तो येक्स कमान दुप्ट थीन आएगा कि इतना आएगा टू अपांत्री को गया है है चलो लिख लो फटाफ़ लिक लो शीवम कुमार प्रिया सर्मा बहुत अच्छे रादे सयां मातो very good very good बहुत अच्छे बहुत अच्छे इनका लेलो नंबर सभी लोग तो रोहिच चौहान का ये काफी परिसान है इनका नंबर लेलो देखो पिन कर दिया हूं उपर रोहिच चौहान का नंबर लेलो सभी लोग इनको सुनाना जरूर अगर नंबर सही होगा तो क्योंकि ये काफी परिसान है सुनने के लिए उत्साह करो ठीक है को डिलीट कर दिया है कि चलो अगला कि अब तुम लोग कि मैंना अच्छी बेज़्यती करूंगा चलो करो तीन अक्स इसको कर लोगे अब इसमें तो मुझे नहीं लगता कि कुछ बहुत बड़ी बात है इसका कोई आंसर बताए कितना आएगा अब सभी बच्चे कर लेंगे तो बच्चा यह चैप्टर खतम होता है कुश्चन 4 के जितने बच्चे पार्ट है सब कर लेना जैसे मैंने अब फाइस्ट पार्ट सिकेंड लेके फाइप पार्ट तक किया है वैसे इसमें के अभी एक पार्ट और बचा है सिर्फ एक पार्ट बचा है कर लेना बस हो गया ठीक है एक ही पार्ट और बचा है तो चलो अब नया पार्टी स्टार्ट करते हैं ठीक है बच्चा नया पार्टी स्टार्ट करते हैं चलो चलें शुरू करें अगला नेक्स्ट आप लोग हेटिंग डालो सेस्फल परमिये हेटिंग डालो सेस्फल परमिये चलो जल्दी करो सेस्फल पर्मिये लिख लिए इंग्लिस में सेस्फल पर्मिये को रिमाइंडर थरम बोलते हैं क्या बोलते हैं रिमाइंडर थरम तो बेटा एक मिनिट मैं एपलीकेशन का लिंक पिन कर दे रहा हूं आप लोग PBRS टड़ी एप डाउनलोड कर लेना जिनको पूरा कंप्लीट क्लास इकठा करना है उन्हें मिल जाएगी ठीक है समझ रहो ना कि नहीं अच्छा एक बात बताओ जितना आप तक पढ़ाया गया आपको समझ में आया देखो सिर्फ और सिर्फ मैं जल्दी जल्दी पढ़ा दूं यही बहुत बड़ी बात नहीं है आप यह बताओ आपको कुछ समझ में आया जितना मैंने आपको पढ़ाया आपको समझ में आया कि अधि समझ में ना तो चलो अब नेक्सट है नेक्स्ट मतलब अगला क्या है तो सबसे पहले हमें सेस्फल पर मिय पढ़ना होगा सेफल पर मिय पढ़ने के बाद ही हम आगे कुछ इसमें कर ठीक है कभी अभी नोदूबे पढ़ाइї करवा चलों अच्छी बात है इसबादय को संडे को उसकित करेंगे संडे को पढ़ाई नहीं करने नए सिर्फ बात करेंगे आप लोग से संडे को तो नहीं पली कीसान फ्री कलास भी दो तूं चाहीं और she एक बार डाउनलोड करके ट्राइब करना फिर मुझे बताना जैसा है एक बार डाउनलोड करके ट्राइब करना फिर मुझे बताना कि सेस्फल पर्मिय और यह क्या है भाईया जानते हो कि नहीं यह बता कौन-कौन इसको जानता है Reminder Theorem Reminder Theorem क्या है जानते हो देखिए जैसे हम लोग भाग करते हैं तो हम लोग को मालूम है उसमें क्या क्या आता है भाग करने पे भाजक होता है जिससे हम लोग भाग करते हैं जिसमें भाग किया जाता है वो भाच्य होता है जो उसे से में फल होता है वह किया होता भाग होता है मतलब उसका रिजल्ट मेंस करें और जो बच जाताहिं नीचे वह किया होता सेषपल pan होता है लालाऊ राम चौधरी बिल्कुल एप्लिकेशन में फ्री कलास भी होती है बिल्कुल होती है ठीक है उसमें कई चीज़ है आप नाउनलोड करके एक बार देखो फ्री भी है पेड भी है लाइब टेस्ट हो गएरा बहुत कुछ है तो सेस्पल पर्मिये के बारे में अगर हम बात करें तो आप लोग यह जानते हो कि नहीं का होता ह हुआ यह फाहिए यह वह इसुनियों कि यह मिनंट रुक को लिखने दो पेले की पहले तर्थ बराबर लिखो कि भाजय बराबर को वाज़। गूडे मागफ़ल ऑधन सेस यॡ़ा कि अब मतलब वता डिवीडियंड भाजक का मतलब होता है डिवाइज हो कि और भाता मतलब कॉसियंट एंड रिमाइंडर प्लस कर देते हैं ठीक है समझ रहा हूं तो बच्चा इसमें क्या करना है हमें समझो हैं हमें इसका कांसेप्ट समझना है कि आखिर यह सेस्पल पर्मिय क्या है तो आप इसको लिख लो तो उसके बाद फिरम आपको आगे लिखवाते हैं इसका मुख्य क्या चीजहे जो आपको समझना है वो चीज आप समझना है जो बच्चे एंसी एक इर्टी किताब लिए है वो बुक कोले बुक लिएस नबर में बता रहा हूं जो बच्चे मुख एंसीयार indicates सेम्ट्रल एंसीआर्टी मतलब किसी राज्य वाली एंसीर भी नह जारखंट बोर्ड केरल करनाटक पस्चिम बंगाल कहीं से भी हो आप NCRT लिये हो तो पेज नंबर 46 को लो पेज नंबर 46 पर आपको सेस्फल परमिये दिख रहा है रिमांडर थेवरम दिख रहा है सीबसी वालों में कि दिखरा बच्चा की नहीं है हां एक 42 पर भी तुम्हें दिया होगा लेकिन वह नहीं है 42 पर जो दिया है वहां से कहानी शुरू होती है वहां से नहीं करना आपको 46 खोलना है टीक है 46 खोलो 42 नहीं तो यह बहुंड भाई कहीं भी होगा थोड़ा आगे पिछे किसी किताब में तो किसी में 46 hvor कि माली जी पी एकस से अधिक या एक के बराबर घात वाले अक बहुपध है किया रहा कि मान लीजिए पी आफ एक्स क्या है पी आफ एक्स एक से अधिक मतलब एक या एक से अधिक घात वाला एक बहुपद है और मान लीजिए पी आफ एक्स को क्यू आफ एक्स से भाग दिया जाता है किस से इसा माने लेने को तो कह रहा है कह रहा है कि मान लीजिए P of X को Q of X से भाग दिया जाता है नहीं X minus A से भाग दिया जाता है ऐसा बोल रहा है आगे कह रहा है तो भागफल Q of X होता है क्या होता है भागफल Q of X होता है तथा सेस्पल बचराय कह रहा है कि वह आफ आर यह बता रहा है नो यही क्या है सेस्पल पर्मिये है यही क्या है सेस्पल पर्मिये है नहीं मिल रहा है तुमको नहीं मिलेगा भाई पढ़ने वाले बच्चों को मिलेगा यह जो इधर उधर करने वाले बच्चें जैसे वाट् चलो यह हो गया यह आप समझ गए तो यह पूरा इस्ट्रेक्चर है आपका रिमेंडर थेवरम का अभी मैं इसको थोड़ा सा यहां पर इसकी जो थेवरम है उसको आपको लिख के दिखाऊंगा मतलब सिद्ध करूंगा आप उसे देखना ध्यान से इसको इतना समझ लो ठीक ह चलो इदर साइड में देखो जिनकी किताब में मिल रहा हो वह और चेवल समझ यह समझें किताब के टेंशन में ना पढ़े कहन नहीं मिल रहा है cent कि को जिनकी मूखंट और उनके मिल रहा होगा तेखों कुछ लोग को मुझा जा बाट करक Gentlemen हमें सोने को बोल दिये मज़ा आगया ना बिल्कुल शही बात बोल रहा हूं गलत नहीं है चलो देखो समझो आगे फिर यह हो गया बेज़ती हो गई भाई तो सौरी लेकिन सही बात है हम भी ऐसा करते थे पहले अब नहीं करते है अब आगे लिखो हिसमें करना फैने इंगलीस में भाऊं कि हिंदी में ये बताओ ब Code इंगलिस में लिखाँ और पनी में इस अब से ऊपर हो बता हुं कि चलो अभी हिंदी में लिखा था अब इंगलिस कि इस पेलिंग होगा आपना सही कर लेना अगर गडबढ होगा तो इंटी है प्लस रिमाइंडर अभ Mireille में लिखा था अब मैं इंग्लिस में लिख रहाऊं आप लोगो ने नहीं लिखा था तो उसे लिखाड़ू ठीक है तो बच्चा देखो अब इसे हम क्या कर रहे है यहां पर आपको दिखा रहे हैं इसका पूरा भयानक रूप समझो कि eramNS में इन प्रोका हूं एक बच्चा का नहीं तो यह लोग ना इतना कचणा कर देते नहीं पे तुम्हें पर नहीं सकते तो देखो समझो यहां पर समझना क्या है डिवीडियंड यह पी आफ एक्स क्यों भाई यही था का डिवाइजर क्या था एक्स माइनस एक बार फिर से पढ़ लो किताब लिए हो देखो जिनके पास किताब नहीं उनको अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा किताब लिए हो तो पेज नंबर किसी में 42 है किसी में 46 है वैसे 46 में मता रहा हूं जो मेन-ncrt यह मूख ncrt आप पेज नंबर 46 पे दिया सेस्फल पर्मिये उसको खोल लो उसमें क्या कह रहा है मैं फिर से बोल रहा हूं अगर नहीं है तो मारे पास किताब तो लिख लो मैं जो बोल रहा हूं लिख लो आरा वाला एक बहुपद है आगे क्या कह रहा है जब पी आफ यक्स को एकस माइनस ए से भाग दिया जाता है तो भागफल क्यू आफ यक्स भागफल को पड़िये तो आवा थे उपर है ना यह आता है ताथा या फिर और जो भी लिखाओ तुमारी किताब में सेस्फखला आफ यक्स हैं तो सेस्फखल यह नीची आउशिक बचेगा आ आप अरे आ आफ यह द्यारा आफ ऐकस नहीं है प्याहिए प्यावर क्या क्या जिखाए चलो वटिखा जिए मुशलर आफ यह क्या है ब क्याहिए पूरी इसकी कहानी है तो हम क्या लिखेंगे डिवीडियन्ड मतलब भाज्य यह पाज्य इसको पकड़ के यह लाग पठका डिवाइजर यह भाजक मतलब यह लाग पठको by x-a यह 9 नहीं है मैंने a लिखा है a far apple यह फार एपपल है बेटाने तो इसको तुम नौ लिख लो नौ नहीं है यह बतलब कान से सुनो दिमाग से समझो और हाथ से लिखो तब ही चलेगा अगर तुम सिर्फ छापोगे तो मज़ा नहीं आएगा ठीक है अब क्या है प्लस कोईसियंट कितना आया है क्यू आफ यक्स और प्लस रिमाइंडर सेस्फल क्या है आराफ यक्स यह पूरी क्या है कहानी है अब चलो इसको पूरा हमें आपर आपको विश्तार से दिखाते हैं रजनीस कुछ समझ में आ रहा है बच्चा राहूल बाबू राजियू प्रकासन में भी 46 पर है ठीक है बहुत अच्छी बात है कि तुम्हारी किताब में मिल गया तुम खुश हो गया चलो अच्छा यह चाचा सुनो कलास तो नहीं लाइक कर रहे हो तुम लोग याद आ गया मुझे जीए कमेटी सुने हो ना मुझे मेरा मालीक याद आगया तो जल्दी से लाइक कर दो आगया तienst करने के लिए तरण ठाप लाइक कर मतलब अगर बोले तो पूर्ड संक्या कुछ भी रख दो एक चलो देखो कैसे यहां पर अगर हम ए रखते हैं तो पी आफ ए इक्वल यह हो जाएगा बिटा ए माइनस ए प्लस समझो यह क्यों आफ x किवा एक्स का म्तलब क्या हूं पहले बता मुझे जलदी किवाद अब कर मतलब यहां पर यह रहें अंदर में पोछ ठ तो ह सेस्प्र लेकिन अलग से जोड़ा गया था न तो तो यहां पर कहा कि वाफ था क्या था यह तो रिमाइंडर अलग से जोड़ा गया था ना एक मिनट सुनो यहां पर तो सिर्फ और सिर्फ हमें रिमाइंडर लिखना है यहां पर आराफ एक से कोई मतलब भी नहीं है रिमाइंडर मतलब आर वहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ रिमाइंडर लिखना है बस साइड में ठीक है हाँ विल्कुल सही कह रहा कोई ठीक है सिर्फ आर लिखना है बस आपको अब देखो बच्चा यह क्या क्या हो जाएगा आप ज़रा यहां पर सोचो और समझो और बताओ मुझे चलो बताओ क्या हो जाएगा एक्स माइनस ए अरे यार मतलब इतना देर से दिमाग नहीं काम कर रहा भई यह भाजक यहां पर गुड़ा होता है सौरी वही मैं सोच रहा हूं कि यह जा कहा रहा है आप लोग भी काफी सोच रहा होंगे गलत-गलत पढ़ा रहा है अभी हिंदी में लिखाता तो क्या लिखा मिश्टेक हो जाती है सौरी इसके लिए चिन हो गयरा थोड़ा सा मिश्टेक हो जाता है वैसे फाइनल तो नहीं हुआ लेकिन हा कुछ लोग क्या करेंगे मिश्टेक वाला पार्ट काट करके वायरल कर देंगे कहेंगे यह तो गलत बढ़ा रहे हैं मतला पूरी कहानी समझो जाएगा चिन्री थोड़ी मिश्टेक थी मैंने माना आगे जाकर के खुदय पकड में जाएगा जैसे आगे जाओगे तुरंद मालूम चल जाएगा तुरंद मालूम चल जाएगा गडबढ़ हो रहा है क्योंकि आगे आगे हाली नहीं होता अभी यहां प्लस कर देते तो cm-anyeh जाग चाहिए मांबला जाता है फिर जैसे आज हरो किसी गलत अज़ते पर जा रहे हो तो अ थायाए के गर में घुखने लगो तो क्या आग किसी घर में घुख Content रोडे नहीं तो इसे आगे क्या derived लटक जाते आके तो बिटा यह तो क्या हो जाएगा आपको यह 1 ब्लस आर तो फाइनल में इसका गणा तो जी रो हो जा किवाल आर बचेगा यहीं हम सकते हैं आपको रто कुल मिला करके फाइनल आपका हो गया इसे लिखलो यही था सेचफल परमिये ये क्या है सेजफल परमिये छिक है Да है समझ में आए सबको है एक डिदिलो यह आपका क्ल BaşThis reminder CD है क्या था यह reminder हो अब हम लोग इसी अधार पर question करेंगे किताब वहला लेकिन मुझे लग रहा है आज टाइम नहीं बचेगा न किताब वहला कुष्टन एक सर्साइज 2.3 खोल लो मैं एक बता देता हूं उसी तरह से तुम लोग ट्राई करना फिर कल बता दूंगा ठीक है मनीशा सर्मा लाइफ लाइफ लाइन सूर्य वंसी तेजस्वी बहुत बहुत धन्यवाद रूबी दुबेदी हाँ जी बताइए आडर करिए इस्क्रिंसाट ले लिया मैं मिटाओं इसे लीपूं की नहीं चलो देखो जैसे हल हो जाए वैसे इस्क्रिंसाट ले लिया करो तुरंदेर ना किया करो और बाद में अराम से फुर्सत में बैठके एक अच्छर चापा करो क्योंकि यहां ज्यादा टाइम तो होता नहीं कि तुम छापो और में बैठा रहूं है तो बच्चा 2.3 खोल लो जो बच्चे एंसी आइटी वाली बुक लिये हैं चाहे वह यूपी बोर्ड है सीबेसी बोर्ड है कोई भी बोर्ड है और कुछ तो बता रहे हैं कि राजीव परकासन में भी वही पेज है तो ठीक है 2.3 खोलो तो थे आदेश यद फिटा पढ्लो पढ़़ संब मिलेगा मिलेगा है यहां पे बगवान की का ह Yaupa को यह क्था थोड़ी हो रहीं कभी संख बजेगी तुमको मिलेगा थोड़ा थोड़ा नहीं पढ़े रहोगा कुछ ना मिलेगा है समझ रहो ना मनोज सिंग ठीक है और अंगाबाद से हो तू नहीं बैठे रहो बोलो मत 2.3 देखिए बच्चा इसमें का मतलब क्या है यह सेस्पल पर्मिय हम लोगों ने क्यों पढ़ा है पता है सेस्पल पर्मिय इसलिए पढ़ा है क्योंकि जो 2.3 का आपका पहला कुश्चन है वह कह रहा कि यक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का स्कॉयर और प्लस यह तीन एक्स प्लस वन इसमें क्या कह रहा है कि निमनलिखित में इससे भाग देने पर सेस्फल ग्याद कीजिए मतलब फाइनल इसका यह है कि इसको भाग करना है किस से है इनसे करना चत्चा से कि यक्स पलस उन से इनको भाग करना है तो बहुत जैसे मैं तुमको कहूं कि बेटा 14 तीन सब्सक्राइब करना तो तुम काओ कौन बड़ी बात है इसको महर था हु़ा है इसको तोकरेबो यहीं का ओगे न दिस आप कहाजल हो जाएगा नितिस हीना साउ अकिलेस एक पुमार तर्ष॥ हो जाए गां में परतिमं आपका भी jsut जाएगा पिंटिन्य गारब कर जाया कर दो शला देखो बहुत हो जायेगा कुछ लोग कुछ एससे कहें सब्सक्राइब जाए है लिए पानी से पिएंग यह वो जाएगा लेकिन इतना आफानी फे नहीं हो जाएगा मतलब थोड़ा कठिनाई करनी पड़ेगी इसमें तो हमें क्या करना है बच्चा इसको भाग करना ही नहीं है अभी जो रिमाइंडर थेवरम पढ़े हो ना उसी को इसमें लाके ढखेल देना है क्या करना बड़ा हो जाता है कर तो लोग देखो यहां पर समझो इसमें भाग करने का मतलब यह है कि यह से बनेगा उदर यह दिख रहा है ना देखो एक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का स्क्वाइर प्लस तीन एक्स प्लस वन यह है न इसमें भाग करने का यह मतलब है उपर आप एक्स का स्क्वाइर बाल ले जाओगे तो एक्स का क्यूब प्लस एक्स का स्क्वाइर आएगा यह कट जाएगा यह 3x का square और यह x का square जूड जाएगा तो भाई सहाब यह 4x का square हो जाएगा बाबू, उपर से तुम 3x उतार लोगे, क्या उतार लोगे? उपर से तुम 3x उतार लोगे, नहीं जाहिए काई? गलत है, क्यों? यहाँ चिन बदल रहा है, और यहाँ चिन बदलेगा, तो यह 20 7 बचेगा ईख निंगे हैं किया बचेगा दो 7 शिच leash बचेगा और प्लस तीन अब ऐंब कितने ले जाएंगे 2 यक Опूफ ले जाएंगे उसमें गुड़ा कर दो यक लोगों के व्हें पर सुनेकों लोगों को यह बिल्कुल पर लिनी पड़नी संग इनग है डिकान बताओ इمانदारी से इसमें कितने लोगोंWorld और फ 않 На dud अगर किसी को समझ में आया तो बच्चा लिखो हां हां यह हां यह हां लिखो जल्दी आया समझ में किसी को समझ में आया ना आया तो ना लिखो हमने आया कुछ थोड़ा बहुत देखो ये तरीका काफी बड़ा हो जाता है काफी लेंथी हो जाता है ठीक है बेटा सौरे क्या प्राब्लम है कुछ मिश्टेक है कुछ चनमों का था ही दिया था ठीक है इसको मुझे करना भी नहीं है जो भी है वो सही है यह स्कुएर गया तो एक्स का क्यूब आया प्लस एक्स का स्कुएर हुआ यह ठीक है कोई दिकत नहीं है तो यह थोड़ा सा तरीका बड़ा हो जाता है हमें यह तरीका करना ही नहीं है हमें क्या करना सेस्फल पर्मिये यूज करना जो भी आपने पढ़ा है यह तरीका तो अब हम क्या करेंगे हमें क्या कह रहा है इसका पहला पार्ट यह कोईस्टन फाइस्ट है बट्टा यह उसका पहला पार्ट पहिला पार्ट में करा एक्स प्लस वन तो हम इसको मान लेंगे क्या इसको हम मान लेंगे जो उपर दिया है उसको पहिला पद मान लेंगे उसको दूसरा मान लेंगे हम इसको मालनेंगे pf x क्या मालनखे पी आफ एकsm में वाले मिए एक省 का Q पलस 3 एक का स्क्वायर पलस थीन एक पलस 1 लिख लो दो आप लोग इसे क्या मान लेंगे gua Q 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 कि आधा कि अभी निकाले ना आँ याभी निकाले ऊसबी सेजफब पर मिये से हमें क्या करना है कि आफ ایکस को चीरो के बराबर कर देना है यहां से हमें इसका क्या निकाल लेना है कि अभी अभी पढ़े हो जीरो निकाल लेलेने न तो आप लिखोगे यहां पर क्या लिखोगे आगे लिखो पटनलिखो लिखो चलो लिखो लेको सेंस१ार्टमिय से सेसफल पर्मिय सल्ट एकारडिंग टू reminder theorem एकारडिंग टू प्लस वन है इक्वल जीरो तो यक्स कमान क्या एगा माइनस कवन क्या एगा माइनस कवन अब देखो यह क्या आंसर हो गया बताओ क्या यह आंसर है नहीं यह आंसर नहीं है यह आंसर नहीं है क्योंकि अभी यह मान तुम ले जाकर के मेन वाले में रखोगे ठीक है मेन वाला का मतलब जो आपका पी आफ यक्स है तो यहां पर आप क्या रखोगे पी आफ देखो इसमें मान रख रहा हूं इसमें पी आफ एक्स वाले में तो जहां-जहां यक्स है वहां-वहां-1 हो जायेगा तो बच्चा हो यह minus 1 का whole cube ऐसा क्यूं हुआ क्यूंकि यहां पर यक्स का whole cube था तो इसійсьवजा से इसका मान सब्सक्रां रखा वानेस 1 माइनस 1 का होल क्यूब वह गया बीच मेपनी में प्लस तो ठीक है यह성 के 4 सब्सक्राइब दीज़यों के , अब माइनस 1 के स्ख् devrait और प्लस जाएता है यहा दिज़ता है इसमेम्-2 एजहता हुश एककैंए यह थोड़ा क्वेश पन्द 국 खिसका देता हूं है तो हमें क्या करना अब इसको समझना है मैं इसको समझा दे रहा हूं थोड़ा मुझे चोड़ा करने दो इसे चलो समझ लो समझना आपको तो यह क्या हो जाएगा माइनस वन का कितना बार भी गुड़ा कर दो तुम क्या होगा माइनस वन का कितना बार भी गुड़ा कर दो वह माइनस वह माइनस ही होगा तो यह माइनस वन हो जाएगा और यह वन का स्कुरार करोगे प्लस हो जाएगा और यह 3 हो जाएगा और यह माइनस 3 प्लस 1 प्लस प्लस जुड़ेगा बिटा तो यह माइनस का 4 और प्लस का 4 फाइनल में क्या आएगा जीरो आएगा क्या आएगा जीरो लिख लो इसको पूरा इतना लिख लो कोई दिक्कत नहीं है जल्दी से लिख लो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए किसी को ठीक है सब को समझ में आया काजल कमेंट आ रहा तुम्हारा मैं क्या करूं तुम्हारा नामी बोलों कि पढ़ाओं काजल कमेंट आ रहा है अब बताओ क्या चाहती हो कि मैं पढ़ाओं या फिर आपका नामी बोलू हमेशा लिख लो आप लोग स्क्रीन साट लेलो टाइम हो गया आज की कलास इंडोरने का कफी टाइम हो रहा बच्चों तो फिर किसी का कोई सवाल है कोई सिकायत है तो बताओ नहीं तो बंद करें कलास को आज थोड़ा छोटे हो जाएं आप सही लग रहा है ना स्क्रीन साट बेटा लेलो मेरी पोटो भी याजायागी चलो किस्क्रीन साट लो जल्दी है कोई लियाक नहीं इतना देर जूग के खड़ा था तो आज कर यह कलास यहीं पर हो गया खतम अप लोग स्क्रीन साट लेलो हो गई पूरा बात खतम हो गई काम्या मोर्या दिख नहीं रहा हैं देखो बेटा तुम्हें चस्मा बनवालो अपने डेडी को बोलके लकडी का कहे तो मुझे दिखता कम है बनवा देंगे सही रहेगा दिखेगा भी बेख कि देखो समझ में आएगा जब तुम रोज पढ़ोगे तब ना इस चच्चा बनके एक दिन आजाओ नहीं समझ में रोज पढ़ोगे तब आएगा कि कहां भूकंप आरा भई हमारे हां तो भी नहीं आया देखो पंखा भी नहीं गिर रहे हैं देखो बचके रहना भूकंप उसके चीज के नीचे छुपते हैं भागते नहीं है भागते नहीं है क्योंकि भागने में और बड़ा कत्रा है तो चले फिर आज का कलास बंद करते हैं आप लोग जल्दी से एक मिनट यह बताओ कौन कहां से जुड़ा हुआ है कौन को कि जिले से जुड़ा हुआ है मजा में से बार कमेंट करो गए क्योंकि मैं रोंक दे रहां क Cameron दबार आएगना जल्दी से कि दो मिन्त है हीँी दो सीकेंड हो गया बहुत जल्दी हो गया में एक मिनिट उल्टा हो गया मैं दो मिनट लगाने वाला था तो दो सिकेंड हो गया वो, ठीक है बहुत अच्छे बच्चे, very good, राछुल, आजम गड़ से हैं, बहुत अच्छे, बंटी सिंग बिहार से हैं हीना च्छतिसगड परियाग राज से आसुतोष सिंग बहुत अच्छे बेरे गुड नितीस गोपी यादो सौर्या चेतन और पंकच पाप जुगुरू कुशी नगर से हैं बिया सर्मा हिमाचल पर्देश के मंडी जिले से हैं बहुत अच्छे आज काफी तेज कमेंट आ रहा है अबीजय मिस्रा बेश्ट चंपारन से हैं और रतन भाई है जैपुर अजस्थान से और इनका नाम है गांडालाल बर्मा जी यह अलिगड से हैं बहुत अच्छे इसमें तो देखो बड़ा मज़ा आता तुम लोग को भाई अपना जगा का नाम जिले का नाम बताने में अधीपक उत्राखंड से हैं और एक दीपक और हैं जोकी राबरेली यूपी से हैं रेनु और एया यूपी से हैं क्रिष्णा चौधरी भाई माउ उत्र पर्देश से जुड़े हैं पंकज कुमार पांडे यूपी आजमगर से हैं कोमल मौर्या यह इलहाबाद से ही हैं इलहाबाद से आपकी कलास भी चलती है संजीद कुमार आगणपुर जिला से और कोई एनिवन भायरो राम गेमिंङ राजस्थान के बूंदी जिले से हैं अदिख्षासरमा अलिकाड़ी उपी से हैं संजे कुमार नालंदा विहार से हैं साक्षी यादो कानपुर जिला से हैं वह में मालूम हो जाता है नागपुर से कौन है भाई नमन अजब सिंग भी परियाग राज से हैं कमाल यार अजब सिंग की गजब कहानी अब मेरी मोबाइल अच्छी लग रही है क्या देखो इसमें एक ठी कपर लगाया था खड़ी टाइप की वह बड़ी गंदी थी मैंने उसक पूप संक है यह बहुत से बच्चे काफी दिन कमेंट करते हैं तो हम चाइना से काफी बड़ी नफरत करते हैं तो चाइना का कोई भी डिवाइस नहीं लेते जल्दी से जब तक बहुत ज्यादा जरूरी नहों है अब ज़्या देखो इंग्लिस या हिंदी लिखो तो साम को 7 बज़े से मैत पढ़ने के लिए और सुबह साथ बज़े साइंस पढ़ोगे ना सुबह साथ बज़े साइंस पढ़ना एक चीज़ और सुन लो कि आप सभी बच्चे पीवियर स्टेडी का टेलीगराम चैनल जरूर जोईन कर लो बच्चा जिसे आपको कलास को लिंक मिल सके ठीक है सभी बच्चे PBR study को टेली गराम पे अवस्य जॉइन कर लें टेली गराम पे नाम है PBR study मतलब तुम्हें सिर्फ और सिर्फ टेली गराम पे जा करके PBR लिख करके सर्च करना है चैनल मिल जाएगा राजकुमार सानी ठीक है पोको नहीं है बेटा सामसंग याम थार्टी वनियास है यह उपको पोको हमें नहीं मालूम क्या है और दूसरी बात ना हमारा काम बहुत भारी रहता है हम अब तक कहीं मर गए होते हैं अगर आइसी मोबा हमारे मोबाइल में लगभग 20-25000 बच्चों के नंबर है वाटसप पे अब बताओ अगर 25000 नंबर वाटसप में सेफ कर लोगे अपने चलेगा तुम्हारा मोबाइल हां जो तुम लोग देख रहे हो नंबर नीचे चल रहा है अलप लाइन वाला वह इसी में है अब इस पर सब्सक्राइब करें तुम लोग इकठ्थ है मैसे बेजोगे तो कितना मैसे जाएगा वाटसप खोलने पर सोचो कि ठीक है बंद करें फिर बरसा जाद हो राधा प्रजापती ठीक है गुड़नाइट सबको गुड़नाइट बहुत बहुत धन्यवाद तो हां तेली ग्राम पर पी वीर स्टड़ी जुन कर लेना एक बात और सुन्न लो जाते-जाते आप सब्सक्राइब कर लीना बच्चा क्योंकि आपकी कलास आने वाली इसी चैनल पर चलने वाली है स्यडूल बदल रहा है अगले महिने से इसी चैनल पर चलेगी जहां देख लो इस पर नहीं चल होते हैं वो नाइन टेंथ वालों के लिए ही है कि गुरु का आसिरबाद भाई बहुत दिन के बाद आप आ रहे हो है क्यों आसिरबाद कहां चले गए थे भाई आपके बिना तो कलास सूनी सूनी से लग रही थी लेकिन ये बेसिक मैथ तो है नहीं है फिलहाल आपकी बेसिक मैथ आपके काम की है तो देखो भाई या मैं लिंक भेज दिया हूं जिनको पढ़ना है रेगुलर नाइंथ का हमारे साथ फ्री वो सभी जाके अभी तुर अब कल थैंक यू ओके वैसे जाइंद ऐसे बोलते हैं इससे